12 स्लोट सिलिंग फेन वाइंडिंग यदि आप कॉपर वायर से करना चाहते हैं तो वाइंडिंग डाटा क्या लेना होगा समझ लेते हैं देखें दूस्तों हमारे पास ही है जो सिलिंग फेन है इसमें टोटल आपको 12 स्लोट नजल आ रहे हैं सबसे पहले देखिए हमारे पास जो बाहर की तरफ वाइंडिंग होती है रनिंग वाइंडिंग होती है और अंदर की तरफ वाइंडिंग स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है ठीक है winding करने के लिए हमने running winding में 420 या 420 number of turns दिये हैं और starting winding में 400 या 400 number of turns दिये हैं देखे ceiling fan में total आपको 4 wire यहाँ पर नज़र आ रहे हैं तो जो 2 wire है वो running winding के हैं देखे running winding का starting सिरा और ending सिरा और 2 wire आपको starting winding के दिये गए थी कि 4 wires इस तरह से नज़र आ रहे हैं 36 SWG wire का हमने use किया इस winding data के लिए यदि आप 35 SWG wire का use करते हैं तो 377 आपको running में देना है और 307 आपको starting winding में देना है